So all right guys, welcome back everyone. And यहाँ पे हम एक बार जुड़ चुके हैं फिर से, जहाँ पे आपकी सप्लीमेंट्री english है जो class 6 की, उसके पहला चैप्टर है A Tale of Two Birds की एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस हैं उनको हम यहाँ पे करने वाले हैं डिस्कस। पहला क्वेश्चन है आपका, how did the two baby birds get separated. ठीक है ना, दो जो बेबी बर्ड्स हैं वो सेपरेट किस तरह से हो जाते हैं। बेसिकली जो दो बेबी बर्ड्स हैं अपनी मदर के साथ जो है एक फॉरेस्ट के अंदर रहते थे, बट अनफॉर्चुनेटली वन डे क्या होता है कि वहाँ पे स्टॉर्म आ जाता है एंड थंडरिंग होती है, लाइटनिंग होती है एंड आंधी चलती है बहुत तेज़ से, जिसकी वजह से जो ये बर्ड्स है वो सेपरेट हो जाते हैं। बट english में हम इसको किस तरह से इस आंसर को लिखेंगे, तो हेयर ये वाला आपका क्वेश्चन है, how the two babies get separated. तो इसका आपका पहला जो है ये है, the two baby birds lived with their mother in a nest in a tall and shady tree. ठीक है ना, दो बेबी बर्ड्स अपनी मदर के साथ जो है एक लंबे से पेड़ पे जो है रहते थे। One day there was a big storm with thunder lightning rain. एक दिन वहाँ पे एक बहुत बड़ा जो है तूफान आता है, ठीक है ना, आ, आ, विद थंडर, जहाँ पे गरजता भी है, लाइटनिंग भी होती है और बारिश भी बहुत ज़्यादा पड़ती है। A big heavy branch of a hit a big heavy branch hit the nest and killed the mother bird. ठीक है ना, एक बड़ा जो टहनी है वो टूट के जो है मदर बर्ड को, अ, जो है किल कर देती है जगह पे ही। The strong wind blew the two baby birds away to the other side of the forest and separated them from each other. ठीक है ना, तो स्ट्रांग विंड जो वहाँ पे चल रही होती है तो उसकी वजह से जो दो, दो बेबी बर्ड्स होते हैं हवा उनको उड़ा के फॉरेस्ट के दूसरे साइड में ले जाती है, जहाँ पे दोनों जो है सेपरेट हो जाते हैं। ठीक है, then we have our next question. इसका दूसरा क्वेश्चन है, where did each of them find home. ठीक है ना, ये दोनों जो बर्ड्स जो सेपरेट हो जाते हैं इस दिन तूफान की वजह से, ये दोनों कहाँ कहाँ जाते हैं। एक हमने देखा कि इनमें से जो एक बर्ड होता है, आ, वो जो, आ, रॉबर्स होते हैं उनकी केव के पास जाकर गिरता है और दूसरा ऋषि के जो आश्रम होता है उसके पास जाकर गिरता है। तो same thing we will be writing here, one of the baby birds came down near a cave where a gang of robbers lived. ठीक है ना, एक जो बेबी बर्ड होता है वो एक गार के नीचे के करीब आके गिरता है जहाँ पे जो है एक रॉबर्स का गैंग रहता है। The other baby bird landed outside a rishi's ashram a little distance away. जो दूसरा बेबी बर्ड होता है वो ऋषि के आश्रम के करीब जाकर गिरता है। Thus they found two different homes. इस तरह से इनको ये दो डिफरेंट घर मिलते हैं, एक को ऋषि की सोबत मिलती है और दूसरे को गैंग्स की, ठीक है ना, रॉबर गैंग्स की। Then we have question number third, What did the first bird say to the stranger? पहला बर्ड जो है स्ट्रेंजर से क्या कहता है? पहला बर्ड जो वो है जब केव के पास जब किंग पहुंचा था, ठीक है ना, तो वहाँ पे जो बर्ड था वो क्या कहता है, ठीक है ना, बेसिकली वो जो बर्ड था उसको जो है आ, उस पर अफेक्ट चोरों का था, इसलिए जब वो स्ट्रेंजर को देखता है पेड़ के नीचे तो वो बर्ड दूसरे जो अंदर रॉबर्स होते हैं उनको जो है कॉल करता है कि जहाँ पे एक पर्सन आया है इसको लूटो। The first bird saw the stranger that is the king. ठीक, पहला बर्ड जो है वो स्ट्रेंजर को देखता है जो असल में किंग था। He said the robbers to come quickly and rob the king. वो रॉबर्स से कहता है, डाकू से कहता है कि जल्दी जल्दी बाहर आओ और इस किंग को लूट लो, ठीक है ना। Of his jewels and his horse, उसके पास जो हीरे जवाहरात थे या उसके पास जो उसका घोड़ा है वो उससे छीन लो। The bird had indirectly warned the stranger of the consequences of sitting near the cave, ठीक है ना। तो इनडायरेक्टली अगर हम देखें तो जो बर्ड है उसने जो है अलर्ट कर दिया था किसको, स्ट्रेंजर को, कि जहाँ पे जो है इसकी चोरी हो जाएगी, ठीक है। Then we have question number fourth, what did the second bird say to him? Second bird जो था वो क्या कहता है स्ट्रेंजर से? देन वहाँ से जब पहला बर्ड जो है अंदर कॉल करता है रॉबर्स को तो वहाँ से स्ट्रेंजर उठ के भाग जाता है जल्दी जल्दी। एंड देन ऋषि के आश्रम के पास आके एक पेड़ के नीचे रुकता है जहाँ पे सेकंड बर्ड जो होता है, पहले बर्ड का एक्चुअल में वो ब्रदर होता है, तो वो क्या कहता है इसको, the second bird welcomed the king to the ashram. जो सेकंड बर्ड होता है वो वेलकम करता है किंग को आश्रम के अंदर। He requested the stranger to go inside the ashram. वो रिक्वेस्ट करता है स्ट्रेंजर को कि वो जो है आश्रम के अंदर जाए, take some rest and make himself comfortable, कुछ जो है रेस्ट करे और खुद को जो है आरामदायक बनाए। He further added that the first bird was his brother. वो साथ में ये भी कहता है जो पहला बर्ड था वो उसका भाई था। Who had made friends with robbers so he talked like them. जिसने जो है अपने दोस्त जो है डाकू बना लिए हैं, ठीक है ना, इसलिए वो डाकुओं की तरह ही बात करता है, ठीक। तो उसके बाद जो है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, how did the Rishi, how did the rishi explain the different ways in which the birds behaved, ठीक है ना। ऋषि किस तरह से डिफरेंट तरीके एक्सप्लेन करता है, जिस तरह से जो पहले बर्ड ने जो है चोरों की तरह बिहेव किया, दूसरे बर्ड ने जो है एक नोबल ह्यूमन की तरह बिहेव किया, नोबल, नोबल तरीके से बिहेव, वेलकम किया किंग को। तो अब ऋषि ने किस तरह से एक्सप्लेन किया किंग को कि पहले बर्ड में और इस बर्ड में क्यों डिफरेंस है। The king was surprised about the difference behaviour between the two birds, ठीक है ना। जो किंग था वो हैरान हो चुका था देख के कि दोनों जो बर्ड्स हैं, ठीक है ना, इनका बिहेवियर कितना मुख्तलिफ है, कितना डिफरेंट है। The rishi explained that the first bird imitated the same words that he heard from robbers, ठीक है ना। तो ऋषि ने इसको एक्सप्लेन किया, जो पहला बर्ड था वो नकल करता था वही अल्फाज जो अल्फाज वो रॉबर्स से सुनता था, ठीक है ना। चोरों से जो उसने अल्फाज सुने थे वही अल्फाज उसने जो है आ, वो जो है इमिटेट करता था, नकल करता था। वेयर एज, जबकि जो दूसरा बर्ड था, the second bird repeated the words that he had always heard at the ashram. जो दूसरा बर्ड था उसने वो वाले वर्ड जो हैं हम जो है रिपीट कर रहा था जो एक्चुअल में वो हमेशा सुनता है आश्रम के अंदर। This implies that the difference in ways of behavior between the two bird, birds was the result of the company in which they lived. इसका ये मतलब हुआ कि दो बर्ड्स के बिहेवियर में जो डिफरेंस है ये बेसिकली उनकी कंपनी का नतीजा है, मतलब कि वो किसकी सोहबत में रहे हैं। जो ऋषि की सोहबत में रहा वो अच्छा बना, उसका बिहेवियर अच्छा बना, और जो रॉबर्स की सोहबत में रहा उसका बिहेवियर जो है बुरा बना, ठीक है। Then we have question number six, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है हमारा, which one of the following sums up the story best. इनमें से कौन सा जो है हमारी पूरी स्टोरी को अच्छी तरह से जो है आ, मतलब बताता है, निचोड़ बताता है हमारी स्टोरी का। A bird in hand is worth two in the bush, ठीक है ना। एक जो बर्ड हाथ में है, दो जो झाड़ियों के बीच में हैं उनमें से बेहतर है जो बर्ड आपके हाथ में पकड़ा हुआ है। One is known by the company one keeps. एक आदमी जो है उसकी कंपनी से जाना जाता है, उन लोगों से जाना जाता है जिसकी सोबत में वो रहता है। A friend in need is a friend indeed. दोस्त वो है जो मुसीबत में काम आए। तो इस चैप्टर में जो हमारा चैप्टर है बेसिकली ये किस चीज़ को टारगेट कर रहा है, इस पूरा जो है रिवॉल्व कर रहा है कि जो जिसकी सोबत में रहता है वैसा ही हो जाता है। जिस तरह रॉबर्ट्स के साथ जो बर्ड रहा, ठीक है ना, वो रॉबर्ट्स की तरह बिहेव करने लगा, और जो आश्रम में रहा ऋषि के साथ वो जो है ऋषि की तरह बिहेव करने लगा। तो अब ये वाले जो है हमारा बिल्कुल एग्जैक्टली जो हमारी स्टोरी है उसका पूरा जो है यहाँ पे निचोड़ करता है एक्सप्लेन। इसके साथ ही हमारी ये वाले चैप्टर की एक्सरसाइज जो है हो जाती है कंप्लीट। हम मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर की एक्सप्लेनेशन के साथ। But till then make sure कि आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, और ये वाली जो बुक है a pact with the sun, ठीक है ना, इसकी सभी वीडियोस हमने ऑलरेडी अपलोड कर दी हैं, आप जाके प्लेलिस्ट के अंदर इसको चेकआउट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then एंजॉय।